इंडिया के जादतर हिस्सों में अब ओफिशली गर्मी का मौसम शुरू हो गया है यानि लंबे बाल वालों के लिए जूड़े या पोनी टेल बना कर रखने वाला सीजन और इसलिए आज मैं पोनी टेल बांद कर दफतर आई थी लेकिन दफतर आते ही मुझे पोनी टेल से जुड़ी ऐसी खबर पता चली जिसने मेरी ग्यान चक्षू खोल दिये इसने मुझे उस पाप से अफगत कराया जो मैं सालों से अंजाने में कर रही थी पोनी टेल बांद कर लड़कों को उत्तेज़त करने का पाप पर केवल पोनी टेल बांदना पाप नहीं है कई और गलतियां है जो मेरे जैसी कई लड़कियां अंजाने में कर रही होंगी तो मैंने सोचा क्यों या म्याओ में उन लड़कियों को उन हरकतों के बारे में बताया जाए जिसके कारण पुरुष उत्तेज़त हो जाते हैं और लड़कियों को पता भी नहीं होता हाई मेरा नाम है सोनल और आप देख रहे हैं ओडिनारी की स्पेशल सीरीज म्याओ जापान के स्कूलों में पढ़ने वाली लड़कियां अब पोनी टेल बांद कर स्कूल नहीं जा सकते क्योंकि स्कूलों ने इस पर बैन लगा दिया है और ऐसे करने के पीछे वज़ा बताई कि लड़कियों का चोटी बांदना लड़कों को सेक्श्वली एक्साइट यानि की यौन रूप से उत्तेजित कर सकता है तरक है कि चोटी बांदने से गर्दन का पीछे वाला हिस्सा दिखता है और उसे देखकर लड़के बहक जाते हैं चोटी अगा मत मैं जोप नहीं कर रही यह बिल्कुल सची खबर है जापान के मिडल स्कूल की एक पूर्फ शिक्षक में वाइस नियोज नेटवरक से इस बारे में बड़ी डीटेल में बात भी की है इस खबर को पढ़ने के पहले मुझे भी इस बारे में कुछ नहीं पता था मैं भी अंजान थी और अंजाने में पोनी टेल डाल कर न जाने कितने सारे बेचारे पुरुशों को बहका रही थी लेकिन अब मैंने रिसर्च की और लिस्ट मनाई कि आखिर वो कौन सी हरकते हैं जो पुरुशों को उत्तेजित करती है सबसे पहला पोनी टेल यानि चोटी बांधरा अब इसके बारे में तो आपको पता चल दिया दूसरा है बाल खोलना आपके खुले हुए बाल देखकर भी लड़के उत्तेजित हो जाते हैं जुल्फे खुली होंगी आप उन्हें संभालेंगी या सवारेंगी और ये लड़कों के लिए सिगनल होगा और ये कोई छूपी ओई बात नहीं है बॉलिवुड ने तो बाकाइदा गाने लिखकर इसे बताया है जैसे बिखरा के जुल्फे चमन में न जाना इसलिए कि शर्मा न जाएं फूलों के साय और बाल धोने के बाद उसे जटक कर तो बिल्कुल न सुखाना काहसे कि आपका तो कुछ नहीं जाएगा दो-चार बाल तूटेंगे और जल्दी बाल सुखेंगे लेकिन ये लड़कों को भेका देगा वोगाना भी आपने सुनाओगा न जटको जुल्फ से पानी ये मोती फूट जाएंगे तुमारा कुछ नहीं बिगड़ेगा मगर डिड़ तूट जाएंगे तीसरा है हसना लड़कियों याद रखना हसी तो फसी आपका हस-हस कर बात करना, मुस्कुराना, स्माइल करना ये सब लड़कों के लिए इशारे होते हैं आपके इस तरह के वेवार से वो मान लेते हैं कि अब तो आप सेट हो तो अब से आपको लड़कों से बात करते हुए, उनकी तरफ देखते हुए बिलकुल नहीं हसना है ना स्माइल करना है, चाहे कितनी भी फणी बात हो वो बचारे इतने सीधे और मासूम होते हैं कि उसी हसी पर दिलहार बैठते हैं लिस्ट में अगली चीज है, मेकप करना डेड़िट पर मैंने एक लड़की का पोस्ट पढ़ा, उसने लिखा था किसी लड़की के गाल नाचरली तो गुलाबी होते नहीं है वो मेकप लगाती है, गाल गुलाबी करती है और उसके पीछे की वज़ा लड़कों को रिजानन नहीं तो और क्या है सहेलियों, तुम्हारा मेकप करना, काजल लगाना, लाल लिपस्टिक लगाना आई-लाइनर, आई-शैडो या कुछ भी लगाना सिर्फ और सिर्फ लड़कों के लिए होता है यह सब तुम उन्हें रिजाने के लिए ही करती हो अब इन्ही सब से तो वो सिगनल लेंगे और यही सब उन्हें उत्तेजित करेगा वैसे मैं डिस्क्लेमर दे रही हूँ मैंने लिपस्टिक किसी को सिगनल देने के लिए नहीं लगाई है इस लिस्ट में अगला नंबर है कपड़ों का मतलब सर्चन तरह के कपड़ों का जैसे तुम्हारा क्रॉप टॉप पहनना टाइट जीन्स पहनना शॉट्स पहनना स्लीवलेस पहनना यहां तक की चुन्नी का सरकना और पल्लू का खोसना भी लड़कों को एकसाइट कर देता है क्रॉप टॉप के बारे में तो मुझे एक बहुत ही अमेजिंग कॉमेंट देखा क्रॉप टॉप में लड़कियों की कमर दिखती है अब उसे देखकर कोई कैसे न फिस ले और तो और स्कर्ट की लेंथ तक सिगनल होती है क्योंकि अगर स्कर्ट छोटी है तो तुम्हारे पैर दिखेंगे और अगर लड़की ने पैर पर वैक्स करा रखे है तो फर एकड़म क्लियर है कि उसने ऐसा क्यूं किया है समझी? तो लड़कों को एकसाइट नहीं करना चाहती हो तो ये सब करना बंद कर दो और क्या करना चाहिए उन्हें एकसाइट ना करने के लिए ये मत पूछना क्योंकि ये लड़कों ने नहीं बताया कपडों के साथ फुट्वेर का भी बहुत ध्यान रखना क्योंकि हील वाली चपले भी इन्हें इशारे की कैटिगरी में आती है हाई हील पहन कर तुम किस तरह चल रही हो कैसे बैठी हो ये सब रिकॉर्ड होता है और इसी के आधार पर होती है पड़ताल इन्ही सबसे लड़के लेते हैं सिगनल और ये लिस्ट यहीं खत्म नहीं होती तुमारा बात करते हुए टची होना यानि छू छू कर बात करना कंधे पर हाथ रखना हाथ मिलाना सोशल मीडिया पर आक्टिव रहना इंस्टेग्राम पर पोटोस पोस्ट करना यहां तक कि तुमारा एक्जिस्ट करना इस दुनिया में रहना सब कुछ सिगनल है मजाग कर रही हो यार ये सब सरकास्म था इन में से कुछ भी उत्तेज़त करने के लिए कुछ भी करना लड़कों को उत्तेज़त करता है और मजे की बात यह है कि लड़के अपनी उत्तेज़ना को कंट्रोल भी रही कर पाते इसके लिए सारी पाबंदिया लड़कियों पर लगाई जाती है अरे भई लड़कों को सिखाओ अपनी हद में रहना हर बात में सिगनल लेना बंद करना इतना सेल्फ सिंट्रिक होना बंद करना कि दुनिया में सारी चीज़ें लड़कें उन्हें रिजाने के लिए ही करती है हर ग्यान और हर बैन लड़कियों के उपर लगाने की बजाए जरूरत है कि लड़कों को भी कुछ चीज़ें सिखाई जाए वो ग्यान थड़ा लड़कों को भी दिया जाए आपकी क्या राय है इस पर? मुझे कॉमेंट सेक्शन में बताईए कैसा लगा ये एपिसोड? ये भी बताईएगा कल फिर मिलेंगे एक नए एपिसोड के साथ अपना ख्यार रखिए शुक्रिया